तो ऐसे में सबसे पहले मैं आपसे यही पूछना चाहूँगी कि मलूक जी का जो ये बयान आया है कि इंडिया गठबंधन का मायावती के बिना कोई वजूद नहीं है, तो क्या लगता है आपको इस बयान में कितनी सच्चाई है, ये बयान उनका कहाँ तक सही है?
देखिए, हर पार्टी के नेता अपने जो मुख्यमंत्री हैं, अपने जो बड़े नेता उनको प्रधानमंत्री बनाने की बात कर रहा है। जैसे अभी जेडीयू की बात कर लीजिए तो जेडीयू में उनके नेता, उनके जो पार्टी के कार्यकर्ता हैं या छोटे स्तर के नेता या बड़े स्तर के नेता हैं, वो नीतीश को प्रधानमंत्री बनाने की बात कर रहे हैं।
जी। बिल्कुल।
समाजवादी पार्टी के नेता अखिलेश यादव को प्रधानमंत्री बनाने की बात कर रहे हैं।
जी।
उसी तरह मायावती के जो बसपा के जो सांसद हैं बिजनौर से मलूक नागर, वो भी मायावती को प्रधानमंत्री बनाने की बात कर रहे हैं।
जी।
लेकिन ये बात वो कह रहे हैं तो कोई छोटी या बड़ी बात नहीं, क्योंकि जो उनका बयान जो आया है ये मायावती के तरफ से ही कुछ ना कुछ उनको हिंट मिली होगी तब इन्होंने ये बयान दिया, क्योंकि पर्सनली अपना ये बयान नहीं दे सकते।
बिल्कुल। जी।
जो बयान आया है तो मायावती ने कुछ ना कुछ उनको हिंट दिया, इस वजह से ये बयान दे रहे हैं। तो लग रहा है कि गठबंधन में वो शामिल होना चाहती हैं, क्योंकि गठबंधन के शामिल होने की वजह ये है क्योंकि सिर्फ इनके पास बाईस परसेंट या पच्चीस परसेंट की वोट की है, वो अपनी वोट, वो अपना वोट बैंक लेके चल रही हैं।
बिल्कुल। जी। जी।
तो उस वोट बैंक से ये प्रधानमंत्री या मुख्यमंत्री कुछ नहीं बन सकती। इनको हर समाज का वोट चाहिए, तो उस मुख्यमंत्री भी बन सकती है, प्रधानमंत्री भी बन सकती है, जो भी हो सब चुनाव जीत सकते बन सकती हैं।
जी। मतलब बसपा के लिए भी अगर वो इंडिया अलायंस से जुड़ती हैं तो ये उनके लिए भी काफ़ी फ़ायदेमंद होगा।
जी जी, अगर इंडिया अलायंस से जुड़ती हैं तो काफ़ी फ़ायदा होगा, क्योंकि अगर उनको कुछ बनना है, मुख्यमंत्री बनना है, प्रधानमंत्री, तो हर समाज का वोट उनको लेना है, तो हर पार्ट इसीलिए वो उसमें जुड़ना चाहती हैं।
लेना है, बिल्कुल। बिल्कुल।
और वहीं अगर समाजवादी पार्टी की बात की जाए तो समाजवादी पार्टी ने गठ बैठक में कहा था कि मायावती को इस गठबंधन में शामिल ना किया जाए, अगर शामिल करना तो हमें पहले से बता दिया जाए।
जी।
तो गठबंधन होने से पहले कहीं ना कहीं ये आपस में टकराव दिखाई दे रहा है।
बिल्कुल।
अब।
तो जैसे कि अभी इन्होंने आपने कहा कि दोनों में मायावती और अखिलेश यादव में टकराव काफ़ी दिखाई दे रही है, तो ऐसे में मलूक जी ने ये भी कहा था कि इंडिया अलायंस को मायावती से माफ़ी मांगनी चाहिए, तो क्या ये लग, आपको क्या लगता है कि कहाँ तक सही है?
देखिए, अभी आपने कहा कि मायावती और समाजवादी पार्टी की काफ़ी टकरार है, नज़र आ रही है।
जी।
ये लोकसभा 2019 के चुनाव हुआ था, उसी समय से ये हो रहा है, आपसी सहमति बन नहीं पा रही है।
जी।
और अब इनका बयान आया है कि मलूक जी का कि माफ़ी मांगनी चाहिए, तो मुझे नहीं लगता है कि माफ़ी मांगनी चाहिए, क्योंकि इंडिया अलायंस कई बार कोशिश किए हैं ये लोग इंडिया वाले कि मायावती आ जाएं पार्टी में और गठबंधन के साथ मिलकर के हिस्सा बने और बीजेपी को हराएं।
जी।
और अभी प्रधानमंत्री, अब ये हो रहा है कि इनको प्रधानमंत्री का चेहरा बनाया जाए, उधर नीतीश कुमार भी वो भी प्रधानमंत्री, राहुल गांधी खुद ही कैंपेन कर रहे हैं, कांग्रेस के सबसे बड़े लीडर माने जा रहे हैं, वो भी प्रधानमंत्री।
जी।
तो प्रधानमंत्री का चेहरा तीन तीन चार चार लोग हैं। अब इसमें मायावती अभी इंडिया अलायंस में शामिल ही नहीं है, प्रधानमंत्री का चेहरा के लिए दावेदार किया जा रहा है। इंडिया गठबंधन जो भी फैसला लेगा तो वो देखा जाएगा, क्योंकि अभी नहीं कुछ कहा जा सकता क्योंकि इंडिया गठबंधन में ये शामिल नहीं है।
जी।
तो
तो अगर वहीं बात करें तो मलूक जी ने साफ तौर पे कहा है कि वो मायावती तभी इंडिया अलायंस से जुड़ेंगी जब उनसे माफ़ी मांगी जाएगी और उन्हें पीएम का उम्मीदवार बनाया जाएगा। तो क्या लगता है आपको कि क्या ऐसा करेगी इंडिया अलायंस उन्हें अपने साथ लाने के लिए?
देखिए, इंडिया अलायंस अगर उनको जोड़ना होगा, अगर बीजेपी जैसे कहते हैं बीजेपी का रथ रोकना है, तो अगर रथ रोकना वाकई में उनको रथ रोकना होगा तो हो सकता है कि मायावती से भी गठबंधन कर ले, क्योंकि देखिए उस अभी कांग्रेस के प्रवक्ता का बयान आता है कि छोटे छोटे दलों को भी शामिल किया जाए, तो बसपा जो कोई छोटा दल नहीं बड़ी दल है, तो यूपी में एक उसकी अहम भूमिका रहती है, तो उनको जोड़ने, उनको भी हो सकता है जोड़ लें।
जी। बिल्कुल। जी।
और अगर वहीं हम बात करें कि बसपा की मायावती की, तो मायावती कहीं ना कहीं उनको देख रहे हैं जैसे दलित वोट बैंक, तो मल्लिकार्जुन खड़गे को प्रधानमंत्री का चेहरा टीएमसी से ममता बनर्जी और अरविंद केजरीवाल ने उनको बनाने की वो बात की कि इनको प्रधानमंत्री चेहरा बनाया जाए।
जी। बिल्कुल। जी।
तो मायावती को ये भी कहीं दिख रहा होगा कि हमारा जो दलित वोट बैंक है वो हमसे कहीं दूर हो जाएगा, क्योंकि दलित वोट बैंक को देखेगा कि हम मल्लिकार्जुन खड़गे प्रधानमंत्री चेहरा, तो इनको फिर नहीं देखेगा, फिर उनको मल्लिकार्जुन खड़गे देखेगा, वो वोट बैंक उधर कांग्रेस की तरफ गठबंधन की तरफ शिफ्ट हो जाएगी।
जी। बिल्कुल। जी।
तो मायावती अपना साख बचाने के लिए भी ये हो सकता कदम उठाने की बात कहीं हो कि उन पर बात हो, गठबंधन में शामिल हुआ जाए, तभी तो बिजनौर के जो सांसद हैं मलूक नागर, उनका तभी ये बयान हो सकता है इसकी वजह से आया हो।
जी। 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 वहीं अगर मैं बात करूं समाजवादी पार्टी की, अखिलेश यादव की, तो विपक्ष में उत्तर प्रदेश में देखा जाए तो सबसे मजबूत पार्टी उन्हीं की है। तो अगर मायावती बसपा आ जाएगी तो अखिलेश यादव और समाजवादी पार्टी का क्या होगा?
देखिए, अखिलेश यादव सही में कि आ, समाजवादी पार्टी उत्तर प्रदेश में बड़ी पार्टी रही है, लेकिन आ, आप अभी मायावती की बात की तो उत्तर प्रदेश में आप देख सकती हैं कि मायावती की पार्टी की क्या स्थिति रही है आ, और अखिलेश यादव की क्या स्थिति।
जी। जी।
अखिलेश यादव वाकई बहुत मजबूत पार्टी है, लेकिन हमें नहीं लगता है कि मायावती को उत्तर प्रदेश में उतनी सीटें दिया जा सकता है।
नहीं, वो काफ़ी देखा जाए तो लंबे समय से, लंबे समय तक वो रही है सीएम।
नहीं रही, बिल्कुल वो रही हैं, लेकिन अब उनकी उतनी साख नहीं बची हुई है कि वो आ, उनके जो भी टिकट्स दें वो अपने कैंडिडेट को वो उतना जीत करके आए, मुझे नहीं लग रहा है। क्योंकि अभी चुनाव हुआ था, आप देख लीजिए उत्तर प्रदेश में कि उनके कितने सांसद या विधायक पहुँचे हैं।
और ऐसे में अगर बात करें समाजवादी और बसपा की टक्कर की, तो आपको लगता है कि समाजवादी आगे निकल जाएगी?
कोई बिल्कुल समाजवादी आ, आगे निकली भी है भी, सांसद उनके 125-26 विधायक भी हैं, हैं ही, तो वो तो जाहिर सी बात है कि अखिलेश यादव की उत्तर प्रदेश में अच्छी पकड़ है।
बिल्कुल। तो वहीं अगर बात करें तो अगर गठबंधन में बसपा आ जाती है तो दोनों पार्टियां देखा जाए तो इंडिया गठबंधन की होंगी, समाजवादी पार्टी भी बसपा भी, तो एक ही गठबंधन में होके दोनों में इतना टकराव चलना ये कहाँ तक सही होगा? और अगर ऐसा ही रहा तो एक ही साथ एक ही गठबंधन में काम करना कहाँ तक सही होगा?
देखिए, गठबंधन की अगर बात करें तो हमें नहीं लग रहा है कि अगर सब बसपा गठबंधन करती है तो अखिलेश यादव उस, उसमें रहेंगे, क्योंकि अगर मायावती गठबंधन करेंगी तो वो भी प्रधानमंत्री के चेहरे के तौर पे उन्होंने जो शर्त रख दिया है उस पर अगर उनका नहीं बात बनता है तो कम से कम उसको सीट शेयरिंग को लेकर बात होगी, ज़्यादा से ज़्यादा सीट मांगेंगी।
जी। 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 बिल्कुल।
वहीं समाजवादी पार्टी ने कांग्रेस को दस सीटें देने की बात कही है, साठ सीट अपना लेने की बात कही है और आरएलडी को पाँच सीट देने की बात कही है और वहीं उनके चंद्रशेखर की बात करें, उनको भी एक सीट देने की बात कही है।
जी। जी।
तो mayawati अगर आ जाएंगी तो फिर अखिलेश यादव कहाँ उन पर सीट लेके जाएंगे, वो कहाँ क्या करेंगे, mayawati अपना ज़्यादा सीट मांगेंगे, फिर अखिलेश यादव को साइड करना पड़ेगा कांग्रेस को।
हम्म, बिल्कुल। जी।
तो इसीलिए अगर कांग्रेस mayawati आती हैं तो अखिलेश यादव कहीं ना कहीं दूरी बना लेंगे। तो अपनी वो साख बचाने के लिए या तो गठबंधन से दूरी बनाएंगे या तो फिर गठबंधन के अंदर रहेंगे।
बिल्कुल।
वहीं mayawati को अगर अपना साख बचाना है तो या तो गठबंधन से करेंगे या तो गठबंधन से दूरी रहेंगे। तो आने वाला वक्त बताएगा कि अखिलेश यादव मा, mayawati से मेल खाता या नहीं मेल खाता।
बिल्कुल, तो ये तो आने वाला वक्त ही बता सकता है कि आगे क्या होता है। क्या mayawati और बसपा की अगर बात करें तो वो इंडिया अलायंस में जुड़ती है या नहीं, क्या इंडिया अलायंस उनकी सारी शर्तें मानता है या नहीं। तो इन सारी खबरों को जानने के लिए हमारे साथ जुड़े रहिए और देखते रहिए Live UPNews24।